हेलो फ्रेंड्स मेरे स्पामिस्ट्री एंड स्टॉलजी वीडियो चैनल पर आपका स्वागत है तो आज हम अनालसिस करेंगे सेंड का और चेक करेंगे इसमें क्या क्या नहीं चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं तो as usual शुरू करूँगा fingers के analysis से उसके बाद चेक करेंगे fingers की setting को and mounts को और सबसे last में हम चेक करेंगे lines को इस तरह से पुरे hand का जो analysis हम complete करेंगे तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं सासा draw करता जाओंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत न हो वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा यह जो number आपको आपकी screen के उपर नजर आ रहा है यह है मेरा whatsapp number है अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या phone consultation लेना चाहते हैं तो इस whatsapp number पर message send कर सकते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है एक squarish formation में नजर आ रही है कुछ इस तरह है की shape इनकी हथेली की जो यहाँ पर indicate करती है काफी hard working type की nature को और अगर इनकी fingers को check किया जाए तो fingers काफी अच्छी length में है इनकी shiny finger जिसको मध्यमा भी कहते हैं काफी अच्छी लंबाई में है बिलकुल straight shiny finger जो यहाँ पर indicate करती है काफी hard working nature के होते हैं और अपनी इसी quality की वज़े से life में काफी अच्छी progress भी पा लेते हैं कि ऐसे व्यक्ती के भीतर काफी अच्छी creativity रहने वाली है एक अच्छा social circle ऐसे व्यक्ती अपना create कर लेते हैं और इनकी ब्रस्पती finger हलकी सी short है जो यहाँ पर leadership qualities में थोड़ी सी कमी ला रही है और ब्रस्पती finger का short होना व्यक्ती को family से दूर भी कर सकता है प्रवास करना पड़ सकता है ऐसे व्यक्ती studies के लिए या फिर अपनी job के सलसले में घर से दूर जा सकते हैं विदेश जानी की संभावना भी बढ़ जाती है जब जो ब्रस्पती finger है वो सूरे finger से थोड़ी सी short ह अगर बात की जाए fingers के बीच में बनने वाले gaps की तो आप यहाँ पर देख सकते हैं एक gap काफी clear नजर आ रहा है इस तरह के gaps का होना दर्शाता है कि ऐसे व्यक्ती काफी ज़दा independent nature के होते हैं अपनी मनमर्जी के मालिक होते हैं और थोड़ा सा खर्चीला सभा भी इन लोगो fingers में बिलकुल आपस में सटी हुई हो तो ऐसे व्यक्ती काफी ज़दी सभाव के हो सकते हैं ऐसे व्यक्ती बहुत ज़दे independent होते हैं और अपने सभी decision खुद से लेना पसंद करते हैं किसी के ऊपर depend करना इन्हें बिलकुल भी पसंद नहीं होता और थोड़ी से rebellion type की nature भी हो स सकते हैं आगे आप देख सकते हैं इनकी mercury finger की लंबाई को mercury finger की अगर लंबाई की बात करें तो सूर्य finger से थोड़ी short रह रही है हलका सा यह mount भी low set हो रहा है जो इन्हें communication skills तो काफी अच्छे देगा लेकिन इस mount का low set होना दर्शाता है कि थोड़ी सी hesitation वाली nature भी ऐसे व्यक सकते हैं काफी सारी सीधी खड़ी रिखाएं इनकी fingers के ओपर मौझूद हैं इस तरह की रिखाएं जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं ऐसी रिखाएं जितनी ज्यादा हो उतनी ज्यादा अच्छी मानी जाती है इन रिखाओं के होने से व्यक्ति की जो nature है काफी sober होती है ऐ इनकी सभी रिखाओं को भी हम यहाँ पर चेक करेंगे तो अगर मैं एक line draw करता हूं तो कुछ इस तरह की line बनकर सामने आ रही है जिसमें आप देख सकते हैं इनका जो mercury mount है सिर्फ यही हलका सा low set है जबकि इनके बाकी के mounts जैसे सूर्य मांट शनी मांट और गुरू मांट इ इनों को काफी अच्छी space मिल पा रही है mercury का low set होना shy nature तो देता है लेकिन अगर इस mount की तरफ आने वाले कोई लंबी mercury रेखा मौजूद हो तो वो सभी कमियों को दूर कर देती है अब यहाँ पर देख सकते हैं एक लंबी mercury line है कुछ इस तरह ऐसे यहाँ रेखा यहां से भी काफी अच्छी रहेगी इस रेखा को जिसे हम mercury line कहते हैं बिजनस line का नाम भी दिया जाता है और जिनके हाथ में ऐसी एक सीधी और सपश्ट रेखा मौजूद होती है ऐसे व्यक्ति का business equipment strong होता है और ऐसे व्यक्ति अपनी इसी जो समझ है इससे wisdom से काफी अच्छा धन क हम आ सकते हैं business किसी ना किसी तरह कर सकते हैं और जो यह खडी रिखाई हैं इन्हे हम healing line से नाम से जानते हैं और इस से रिखाई होने से व्यक्ति के भीतर healing qualities आ जा जाते हैं ऐसे व्यक्ति दूसरों की help करने वाले होते हैं अगर यहाँ पर ज़्यादा रिखाई हो तब अंदर की तरफ दब्ता नजर आ रहा है सूरय माउंट बहुत जादा ऊपर की तरफ उठा हुआ नहीं है जिस वजह से जो यश है वो बहुत जादा व्यक्ति को नहीं मिलता और अगर सूरय माउंट उठा हुआ हो और कोई लंबी सूरय रेखा अगर कोई ऐसी लंबी रेखा हाथ में मौझूद हो तो व्यक्ति को बहुत ज़्यादा फेम मिलता है यहाँ पर आप देख सकते हैं जो सूरिया रेखा है लगबगी साइस की है जो इनकी हार्ट लाइन के उपर से ही नज़र आ रही है इस तरह की सूरिया रेखा का होना यहाँ इंडिकेट करता है कि ऐसे व्यक्ति को फेम ज़रूर मिलेगा लेकिन लेटर स्टेज आफ लाइफ में चलकर लाइफ के सिक्स्टीज के आसपास की एज में चलकर ऐसा व्यक्ति काफी फेमस हो सकता है आगे बात करते हैं इनके शनी माउंट की आप देख सकते हैं शनी का एरिया यहाँ पर फ्लैट है शनी रेखा को अगर देखा जाए तो वो भी मौझूद है लेकिन उसमें भी मुझे कुछ गैप्स नजर आ रही है यहाँ इनकी शनी रेखा है आप यहाँ से देख सकते हैं इस तरह की दो तिन ब्रेक्स के साथ यहाँ रेखा ऊपर की तरफ पहुँचती हुई कम्प्लीट सीधी शनी रेखा का अभाव मुझे यहाँ पर नजर आ रहा है मौंट का फ्लाट होना व्यक्ति को महनती बनाता है ऐसे व्यक्ति को महनत करनी पड़ती है किसने किसी काम में काफी महनत करती तब यह जाकर इन्हें सक्सेस मिलती है और इस तरह के गैप्स अगर मौजूrek मौजूद हो अधेयली में लेकिन 36 की एज के बाद यह काफी लंबी भागया रेखा जो यह दर्शार रही है कि 36 की एज के बाद इने काफी अच्छी प्रॉग्रेस भी लाइफ में मिल जाएगी और इसी तरह से अगर हम आगे देखते हैं तो यहाँ पर एक लंबी और डीप कट लाइन है यहाँ रेखा पैसा भी काफी अच्छा होगा क्योंकि स्ट्रगल से हैं मेन से ही व्यक्ति पैसा इकठा कर पाता है और यहाँ पर आप देख सकते हैं मनी ट्रैंगल की फार्मेशन भी हो रही है बिशक हलका सा वीक हो रहा है मनी ट्रैंगल लेकिन अगर आप देखें तो यहाँ जो रेखा है इसको हम mercury line कहते हैं और यह है जो रेखा है इसको कहा जाता है भागया रेखा और यह है जो रेखा है इसको कहा जाता है mind line इस area में थोड़ी सी भागया रेखा कमजोर पड़ रही है लेकिन एक अच्छा money triangle भी यहां पर बन रहा है जो indicate कर रहा है कि काफी अच्छा धन यह है अपनी life में accumulate कर पाएंगे आगे देखते हैं इनके guru mount को तो यहां पर आप देख सकते हैं का guru mount कि स्थरह से प्रभाव देता नजर आ रहा है थोड़ा सा एक side से दबता हो guru mount और हलका सा जो शनी mount की तरफ shifted है जिसकी वज़ा से ऐसे व्यक्ति के बीतर थोड़ी विरागया की भावना भी आ सकती है लेकिन यहां mount उठा हुआ है उपर की तरफ जो एक prominent position बन जाती है थोड़ा सा shifted है बिशक इस तरफ शनी की तरफ को थोड़ा सा shifted हो रहा है यह mount लेकिन उठा हुआ ब्रस्पति mount व्यक्ति को knowledgeable बनाता है ऐसे व्यक्ति के knowledge काफी अच्छी रहती है और knowledge यहां पर मेरा meaning डिग्रीज या डिप्लोमा से नहीं है यूनिवस्टी की knowledge से नहीं है यहां पर की संभावना रहती है आगे अब देख सकते हैं इनकी heart line heart line बिलकुल अच्छे कर्व में है कुछ इस तरह से ऊपर की तरफ और यह ब्रस्पति mount की तरफ बढ़ती हुई heart की लाइन व्यक्ति को दिल से religious बनाती है ऐसे व्यक्ति honest यहां पर आप देख सकते हैं थोड़ी shallow हो रही है यह रेखा जो indicate कर रही है 60s के आसपास की एज में थोड़ी सी दिकतों को heart related problems को भी और आप देख सकते हैं यहां पर इनकी line of जो mind है थोड़ा सा जुकी हुई नजर आ रही है ऐसे व्यक्ति over thinker होते है काफी जादा over imagination होती है यहां से इस रेखा का नीचे की तरफ जुकना अब देखते हैं एंडिंग पार्ट में आकर यह रेखा नीचे की तरफ जुकरी है और पहले उससे थोड़ी straight है इस रेखा का नीचे की तरफ जुकना व्यक्ति को imaginative बनाता है ऐसे व्यक्ति काफी जादा कल्पनाएं करने वाले होते हैं अदर्वास कोई major problem मुझे इनकी line of mind से नजर नहीं आ रही अगर बात करें इनकी life line की तो आप देख सकते है life line काफी अच्छी length में है और एक ब्रांच इस रेखा से निकल कर बाहर की तरफ चल लिए यहां इनकी life line है और यहां से एक ब्रांच बाहर की तरफ और एवन एक हलकी ब्रांच यहां से भी इस तरह की जो ब्रांचीज रहती हैं यहां दर्शाती हैं कि ऐसा व्यक्ति विदेश जात्राएं करता है life में घर से दूर जाकर stay करने के chances बढ़ जाते हैं काफी लंबी stays कर सकता है घर से दूर किसी दूसरी place पर जाकर चाहे वो अपने ही country में हो यहां किसी foreign country में हो विदेश जाकर भी ऐसा व्यक्ति बस सकता है इस तरह की संभावनाएं बढ़ जाती हैं जब इस तरह की branches life line से निकल कर चंदर माउंट की तरफ बढ़ें और overall अगर age की बात करें तो लगबग यहां पर 75 से 80 के आसपास की age रहनी की संभावना है और इनकी जो यहां इनका माउंट है शुक्र माउंट काफी prominent है उबरा हुआ शुक्र माउंट व्यक्ति को काफी अच्छे results देता है ऐसे व्यक्ति के life में हर तरह कि सुक सुविधाएं व्यक्ति को मिल जाती है जब यहां माउंट prominent हो अगर चंदर माउंट की बात की जाए तो अब देख सकते हैं चंदर माउंट का एरिया हलका सा दब रहा है और चंदर माउंट के ऊपर कुछ ऐसी रिखाएं मौजूद हैं ऐसी रिखाएं जिने हम lines of anxiety भी कहते हैं short travel की lines भी यह कहलाती है ऐसा व्यक्ति life में काफी जादा short traveling भी करता है और ऐसे व्यक्ति को थोड एरिया है जब भी कुछ ऐसा चिन बनता है जैसे आप यहां पर देख सकते हैं कुछ fish ऐसा symbol यहां पर बनता हो नजर आ रहा है यह व्यक्ति को inherited wealth देता है अचानक थनलाव मिलने के chances रहते हैं इस तरह का चिन बनने से और ऐसा व्यक्ति life में कई बार foreign travels करता है तो यह कुछ analysis से इनके hand के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सबी स्वालों के जवाब एक ही वीडियो के थुरूद दे पाऊं लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिनिया स्वाल रह जाता है तो इनसे request है कि अगर इनका कोई question pending है तो मुझे WhatsApp मेसेज करें मेरा वीडियो watch करने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद